साइबर ठगों के हौसले बुलंद होते हुए नजर आ रहे हैं। तमाम तरीके के जागरूक अभियान चलाए जाते हैं, लेकिन अभी भी इस देश में ऐसे लोग हैं जो इनके बहकावे में आ जाते हैं और उनके साथ ठगी हो जाती है। सबसे पहले एक दृश्य आपको दिखा देते हैं। ये Meerut का थाना साइबर क्राइम है, जो यूपी सरकार के बाद से, कहने के आदेश के बाद से ये थाने हर जिले में खोल दिए गए थे और यहाँ पर तमाम तरीके के अपराध के संबंध में लोग आते जाते रहते हैं। एक तरीके से आपको दिखाएं तो आ, एक हेल्प डेस्क भी यहाँ पर लगी है। जागरूकता अभियान लगातार चलते रहते हैं। तमाम पोस्टर यहाँ लगे हुए हैं। सीयूजी नंबर यहाँ पे दिया गया है। बाकायदा कहा जाता है कि अगर कोई भी किसी भी प्रकार का व्हाट्सएप कॉल आता है आपको ठगने का या आपको पैसे की डिमांड की जाती है तो इन तमाम नंबरों पे आ, सूचना कर दीजिए और उन ठगी से बचिए। देखिए यहाँ पर अंदर की तरफ एक डेस्क है, हेल्प डेस्क है और यहाँ पर जो भी किसी भी तरीके का साइबर से रिलेटेड अपराध होता है तो यहाँ पर हेल्प डेस्क काम करती है, सूचना जारी करती है, उनकी मदद करती है। ये देखिए पूरा साइबर हेल्प डेस्क यहाँ पर बाकायदा लगाई गई है। एक सीओ लेवल के अधिकारी और एक एसपी लेवल के अधिकारी भी यहाँ पर बैठते हैं। अब आपको बता दें कि Meerut में जो ठगी हुई है वो किसी आम जन आम इंसान के साथ नहीं हुई है, वो हुई है जो बैंक में पूर्व में कर्मचारी रह चुके हैं, जो बैंक के पूर्व कर्मचारी हैं, वो बुजुर्ग व्यक्ति के साथ ये ठगी की गई है। और बताया ये गया कि एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए की ये ठगी हुई है, छोटी मोटी ठगी नहीं है। परिजन यहाँ पर लगातार थाने की तरफ आ रहे हैं। ये देखिए, ये पूरे परिजन है, परिवार है, इतना डरा सहमा हुआ है कि कैमरे के आगे बोलने से भी बच रहे हैं। और पुलिस की अगर माने तो चार दिन पहले करीब सत्रह सितंबर को इन्होंने जो रिपोर्ट करी है कि इनके पास पहला कॉल आया था और इनको बताया गया कि महाराष्ट्र में इनके खिलाफ एक मुकदमा दर्ज कर दिया गया है और इनके बैंक अकाउंट से, जिसमें इनका आधार कार्ड शामिल था, बैंक अकाउंट से एक मनी लॉन्ड्रिंग का मामला आया है, जिसके आधार पर मुकदमा दर्ज किया गया और उनको इतना डराया गया कि वो एक तरीके से डिजिटली अरेस्ट हो गए। और सत्रह तारीख से इक्कीस तारीख तक उनके बैंक खातों से ट्रांजैक्शन होती रही और उनसे पैसे ठगने का काम लगातार जारी रहा, लगातार चार दिन तक। ये बताया गया कि जो ठग थे उन्होंने बताया कि आपका बैंक अकाउंट से मनी लॉन्ड्रिंग का मामला आया है और जितना भी पैसा आपके बैंकों में है वो सारा एक बैंक अकाउंट नंबर हम दे रहे हैं आपको, उसमें ट्रांसफ़र कर दीजिए। बताया ये गया ये जो बैंक अकाउंट है ये आरबीआई का बैंक अकाउंट है, जब तक आपके खिलाफ मुकदमा चल रहा है तब तक आपको अपना पैसा इस बैंक अकाउंट में रखना पड़ेगा।
इसमें साइबर थाने आकर एक व्यक्ति ने सूचना दी कि उनको ये बताया गया फ़ोन के द्वारा कि उनके विरुद्ध एक मुकदमा महाराष्ट्र में दर्ज हुआ है, जिसमें कि मनी लॉन्ड्रिंग में उनका बैंक अकाउंट लिप्त पाया गया है और इससे बचने के लिए उन्हें अपने अकाउंट का पैसा आरबीआई के अकाउंट में ट्रांसफ़र करना होगा, जो कि जांच के बाद उन्हें वापस मिलेगा।
ये कहकर इनसे ठगी करी गई। बुजुर्ग व्यक्ति को इतना डरा दिया गया कि उन्होंने अपना जितना पैसा था वो उस दिए हुए बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया,
इस पर उन्होंने इस बहकावे में आकर अपने अकाउंट से वो पैसे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए और जब उन्हें आभास हुआ अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के पश्चात कि उनके साथ कुछ गड़बड़ हुई है, धोखा हुआ है, इस पर उन्होंने साइबर थाने आकर जानकारी दी, जिस पर कि तत्काल जो आरोपी के जो अकाउंट हैं उनको पुलिस ने फ्रीज़ करवाया है।
जिसके बाद एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए का नुकसान इनको हुआ, ठगी इनके साथ हुई। 22 सितंबर यानी कि जो रविवार का दिन था, इन्होंने शिकायत करने का प्रयास किया। 21 सितंबर को यहाँ पर आए, शिकायत करी और उसके बाद लगातार फॉलो कर रहे हैं पुलिस को कि किस तरीके से काम कर रही है।
देखिए, आजकल इस प्रकार के मामले सामने आ रहे हैं। ये एक नया प्रकार का साइबर अपराध है जिसे डिजिटल अरेस्ट कहा जाता है, जिसमें कि किसी भी व्यक्ति को फ़ोन करके उनको ये बताया जाता है कि वो किसी आपराधिक मामले में लिप्त हैं और इससे बचने के लिए उन्हें पैसे संबंधित दिए गए अकाउंट में ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे, जिससे कि उनका भविष्य में बचाव हो सके।
एसएसपी विपिन ताड़ा की अगर बात करें तो उन्होंने बताया कि तत्काल प्रभाव से मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और जो कॉल आया था उसकी ट्रेसिंग की जा रही है। जिस बैंक अकाउंट पर उन्होंने पैसे ट्रांसफ़र करे थे उसको फ्रीज कर दिया गया है और अब आरोपियों की गिरफ्तारी के प्रयास कर रहे हैं। अनमोल शर्मा, TV9 Uttar Pradesh, Meerut.